Welcome student Rastogi online coaching classes में आपका स्वागत है। आज क्लास 10 के गणित डॉक्टर मनोहरे प्रकाशन से प्रश्नावली वन डी के बारे में अध्ययन करेंगे। प्रश्नावली वन डी में पहला भाग में एक के, के सभी प्रश्न जो एक में दस प्रश्न थे दसों प्रश्नों को हल करके वीडियो अपलोड कर दिया गया है। यदि उस वीडियो को आप नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में जा कर के उस वीडियो को देख सकते हैं। इस भाग में प्रश्न नंबर दो से चालू होगा और आगे के सभी प्रश्नों को हल करके बताया जाएगा। तो प्रश्न नंबर दो में लिखा गया है ऊपर दिए गए प्रश्न में, अब ऊपर दिए गए प्रश्न मतलब पहला प्रश्न की बात हो रहा है। प्रश्न में उन परिमेय संख्याओं को दशमलव प्रसारों को लिखिए जो शांत है। तो इस भाग में जो प्रथम भाग हम लोग पढ़े थे प्रश्नावली वन डी का, इसमें दस प्रश्न थे और दस प्रश्न में कौन शांत था और कौन अशांत था इसके बारे में पढ़ाई हुआ था। तो अगर आप इसे नहीं देखे होंगे तो आप लोग जरूर देख लीजिए, तभी पता चलेगा कौन शांत दशमलव है और कौन अशांत दशमलव है। अब इसमें बताना है दशमलव प्रसारों को लिखिए जो शांत है। क्या है? जो शांत है। तो अब हमको कैसे पता चलेगा शांत है, इसलिए आप लोग वीडियो देख लीजिए कि पहला शांत है कि नहीं है, दूसरा शांत है कि नहीं है। अब यहाँ पर पता कर लेंगे, पहले आपको वो उस वीडियो को देखिए तभी पता चल पाएगा कि कौन शांत है और कौन अशांत है। तो इस दस प्रश्न में अशांत वाले प्रश्न कौन कौन से हैं, तो अशांत वाले आपको छठवां जो है अशांत है, उसके बाद से सातवां भी अशांत है और नौवां भी अशांत है और दसवां भी क्या है, अशांत है। तो छः, सात और नौ, दस, ये आपको चार प्रश्न को दशमलव प्रसार नहीं ज्ञात करेंगे क्योंकि वह अशांत है। तो हमारा पहला पहला भी है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा है, उसके बाद से आठवां, यह सबका हम लोग दशमलव प्रसार आज सीखेंगे। तो पहला क्वेश्चन है सत्रह बटा आठ। अब सत्रह बटा आठ को दशमलव प्रसार करेंगे तो दशमलव प्रसार कैसे होगा, पहले सत्रह को यहाँ नोट करेंगे, सत्रह बटा आठ को लिख सकते हैं दो दूना चार दूना आठ, आठ को लिख सकते हैं। उसके बाद से नीचे लिखेंगे सत्रह बटा, अब यहाँ दो कितने बार है तो देखेंगे दो एक दो तीन, तीन बार है तो यहाँ लिखेंगे दो के ऊपर तीन घात। अब यहाँ दो के ऊपर तीन घात है तो अब यहाँ दशमलव प्रसार जब हमको निकालेंगे तो पहले देखेंगे दो और पाँच का गुणनफल होता है, क्योंकि दशमलव प्रसार किसे कहते हैं बताया गया था, जिसके हर में दो के पावर यन गुणे पाँच के पावर यम के रूप में हो तो दशमलव प्रसार शांत होगा, बताया गया था। अब यहाँ दो के पावर तीन है तो हमें बगल में क्या चाहिए, पाँच चाहिए, तो पाँच तो है नहीं, तो पाँच के ऊपर तीन घात चाहिए, क्योंकि यहाँ तीन घात है तो उस पर भी पाँच के ऊपर तीन घात की जरूरत है। तो यहाँ नीचे लिखेंगे अब पाँच के ऊपर तीन घात से अंश में, से लिख करके से अंश एवं हर में, अंश एवं क्या करेंगे, हर में गुणा करेंगे, अंश और हर में गुणा करने पर, अब यहाँ पे गुणा करेंगे, अंश और हर में गुणा करने पर। क्यों गुणा करेंगे, क्योंकि दशमलव प्रसार करने के लिए दो और पाँच हर में आवश्यक है, तो दो तो है, पाँच नहीं है। अब यहाँ गुणा करेंगे तो नीचे कितना हो जाएगा आपका, फिर सत्रह बटा या सत्रह बटा दो के पावर तीन घात को उतार लेंगे और यहाँ से गुणा करेंगे अंश में और हर में पाँच के पावर तीन और नीचे भी गुणा करेंगे पाँच के पावर तीन से गुणा कर लेंगे। यह अंश में और हर में जो है पाँच के ऊपर तीन घात से अंश में भी और हर में भी गुणा करेंगे। अब कैसे पता चलेगा कि पाँच के ऊपर तीन घात से ही गुणा करना है। अब यहाँ देखिए दो के पावर तीन है तो पाँच के पावर तीन भी आपको चाहिए, तभी जा कर के दोनों सेम घात होना चाहिए। इसमें हर सवाल में ध्यान देना है इसमें कि आपका दो के पावर तीन है तो पाँच के पावर तीन चाहिए। अगर यहाँ पे चार घात रहता तो यहाँ पर भी चार घात की आवश्यकता है। अब उसके बाद से अगला लाइन लिखेंगे, सत्रह उतर जाएगा, सत्रह सत्रह उतारने के बाद से अब पाँच के गुणा जब तीन बार करेंगे तो पाँच पचे पच्चीस, अब पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस, यहाँ एक सौ पच्चीस लिख देंगे, बटा करेंगे। अब ये दोनों का पावर जो है एक पे कर लेंगे तो दो गुणे पाँच के पावर तीन घात, इसका पावर और इसका पावर एक पे हो जाएगा। समझ में आ रहा होगा। अब सत्रह का गुणा एक सौ पच्चीस में कर देंगे तो इसका गुणा करने पाएगा इक्कीस सौ पच्चीस। अब बटा और पाँच में दो का गुणा करेंगे तो पाँच दूनी दस, दस के पावर तीन घात। समझ में आ रहा होगा। अब उसके बाद से अगला लाइन लिखेंगे इक्कीस सौ पच्चीस बटा दस के पावर तीन का मतलब एक हज़ार, दस के पावर तीन मतलब दस दहा में सौ, सौ दहा में एक हज़ार, यहाँ पे तीन घात है तो एक हज़ार। अब एक हज़ार से भाग करेंगे तो यहाँ गिनेंगे कितना जीरो है, एक दो तीन, तो ऊपर तीन स्थान दशमलव लग जाएगा, बराबर करेंगे दो दशमलव एक दो पाँच, आंसर हो गया। तो समझ में आ गया होगा कैसे दशमलव प्रसार हुआ है। अब अगला, जैसे पहला प्रश्न आपको समझ में नहीं आया होगा तो दूसरा प्रश्न को समझिए। अगर इसमें आपको पूरा नहीं समझ में आ रहा हो तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि हमें समझ में दशमलव प्रसार नहीं आया। तो तो आप एक ही प्रश्न को जब एक आध दो बार लगाएंगे तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। तो दूसरा प्रश्न आप जानेंगे। तो दूसरा प्रश्न है पंद्रह बटा सोलह सौ। अब यहाँ सोलह सौ को जब हम लोग फैक्टर किए थे पहला प्रश्न में, तो सोलह सौ को फैक्टर किया गया, तो कैसे आपको फैक्टर किया, इसके पहले वाले प्रश्न में भी आपको इसी तरह आपको बताया गया था। तो आप लोग पहला वाला भाग जरूर देख लीजिए जिसमें दस प्रश्न थे। आ इसमें तो केवल बताना है जो शांत थे उसी को दशमलव प्रसार ज्ञात करना है। तो दो से इसको सोलह सौ को काटेंगे तो कितना होगा, आठ सौ हो जाएगा। दो सौ से फिर काटेंगे तो कितना हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा। फिर दो सौ काटेंगे तो कितना हो जाएगा, दो सौ हो जाएगा। उसके बाद से दो सौ फेंक, दो से फेंक काटेंगे तो सौ हो जाएगा। फिर दो से काटेंगे तो पचास होगा। फिर पाँच से, दो से काटेंगे तो फिर लिखेंगे आपका पच्चीस होगा। फिर पाँच से काट देंगे तो पाँच होगा। फिर पाँच से काट देंगे तो एक होगा। तो समझ में आ रहा हो कैसे दो से काटेंगे तो सोलह सौ का आधा आठ सौ, आठ सौ को चार सौ, दो सौ, सौ, फिर पचास, फिर दो से काटेंगे पच्चीस, फिर पाँच पच्चीस पच्चीस, पाँच एक नम पाँच। तो इसको यहाँ कैसे लिखेंगे, तो यहाँ नीचे नोट करेंगे। सबसे पहले आपको पंद्रह यहाँ उतार लेंगे, पंद्रह बट्टा सोलह सौ को आपका एक दो तीन चार पाँच छः, दो का पावर छः घात, दो के पावर क्या लिखेंगे छः घात गुणे, अब पाँच कितना है तो पाँच जो है दो बार है, तो लिखेंगे पाँच के ऊपर दो घात। अब बताए हैं इसके पहले वाले पर-, प्रथम सवाल में बताया गया है कि यह छः घात है तो यहाँ पर भी छः घात चाहिए। तो अब छः घात लाने के लिए हम देखिए यहाँ दो घात तो दे दिया है, कितना घात और ज़रूरत है तो चार घात और ज़रूरत है, तभी जा कर के छः घात होगा। तो छः घात लाने के लिए क्या लिखना पड़ेगा, पाँच के ऊपर चार घात से अंश एवं, ध्यान देंगे अंश एवं हर में गुणा करेंगे, अंश एवं हर में गुणा करने पर, अब यहाँ अंश और हर में क्या कर देंगे, गुणा करने पर, अब गुणा किया जाएगा। तो जब गुणा करेंगे तो यहाँ क्या लिखेंगे इसके बाद नीचे पंद्रह बटा दो के पावर छः घात गुणे पाँच के पावर दो घात, गुणा हो गया। अब किससे गुणा करेंगे, गुणे गुणे करके उसके बाद से किससे गुणा करेंगे तो पाँच के पावर चार से, और नीचे भी किससे गुणा करेंगे पाँच के पावर चार से। अब चार घात और दो घात मिलेगा कौ घात हो जाएगा, छः घात हो जाएगा, और दो के पावर भी कितना घात है तो छः घात है। अब यहाँ पे फिर अगला लाइन में लिखेंगे पंद्रह गुणे, अब पाँच के गुणा जब चार बार करेंगे तो पाँच पे पच्चीस, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस, ये छः सौ पच्चीस हो जाएगा। और नीचे क्या हो जाएगा, दो के पावर छः घात और पाँच के पावर छः घात, ये छः घात कैसे हो गया, चार घात और दो घात मिलेगा तो कौ घात हो गया, छः घात। अब अगला लाइन जो होगा, अब ये पंद्रह का गुणा छः सौ पच्चीस में कर देंगे, तो पंद्रह का गुणा जब छः सौ पच्चीस में करेंगे तो नौ हज़ार तीन सौ पचहत्तर गुणा कर लीजिएगा आप लोग भी, बटा, अब दोनों का पावर क्या करेंगे, दोनों का पावर एक पे लिख लेंगे। अब यहाँ पे लिखेंगे दो गुणे दो गुणे पाँच के पावर छः घात। अब पाँच दूनी कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। अब अगला लाइन में लिखेंगे आपका, फिर लिखेंगे इसके नीचे आपका नौ हजार तीन सौ पचहत्तर बटा, और बटा होने के बाद से नीचे लिखेंगे पाँच दूनी दस, दस के पावर, दस के पावर छः घात, दस के पावर क्या हो जाएगा, छः घात। छः घात कहाँ से आ रहा है समझ में आ रहा है ना, यहाँ से छः घात छः घात था, दोनों का एक पे कर लिया गया, पाँच दूनी दस, दस के पावर छः घात। अब यहाँ पे, अब यहाँ नोट कर लेंगे इसके नीचे नौ हज़ार नौ हज़ार तीन सौ पचहत्तर बटा छः, छः घात का मतलब यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः, आपको यहाँ पे छः जीरो लिखेंगे। कितने जीरो, छः जीरो लिख देंगे। अब इसे भाग करेंगे तो यहाँ पे ऊपर जो छः स्थान दशमलव लगेगा, तो एक स्थान, दो स्थान, तीन स्थान, चार स्थान, ये तो चार अंक है, दो स्थान भी और ज़रूरत है, तो इसको कैसे लिखेंगे, जीरो दशमलव जीरो जीरो, ये दो स्थान और लग गया, आपको जीरो बढ़ा लेंगे। उसके बाद से नौ तीन सात पाँच, अब टोटल कितने स्थान पे दशमलव लगे हैं, तो छः स्थान पे, एक दो तीन चार पाँच छः जीरो थे, यहाँ से गिनेंगे एक दो तीन चार पाँच छः, छः स्थान पे जीरो लग गया। तो समझ में आ गया होगा कैसे ये आया आंसर। आप लोग इसे एक आध दो बार जरूर रफ पे लगाएंगे, इसे पूरा समझ में आ जाएगा। तो अगला प्रश्न है तेईस बटा दो के पावर तीन गुणे पाँच के पावर दो घात। अब यहाँ पे इसको दशमलव प्रसार करना है, तो सबसे पहले देखेंगे दो के पावर तीन है, तो यहाँ तीन है और यहाँ पावर क्या है, दो है, यहाँ पर भी तीन घात चाहिए, पाँच के ऊपर का घात तीन घात। तो अब तीन घात लाने के लिए हमें एक घात की कमी है, जब एक घात की कमी है तो यहाँ का लिख देंगे पाँच के ऊपर एक घात से अंश में, अंश एवं अंश एवं हर में गुणा करें, अंश एवं हर में गुणा करने पर, अब अंश और हर में क्या कर देंगे, गुणा करेंगे, गुणा करने पर गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे तेईस को नोट करेंगे, तेईस बटा दो के पावर तीन घात को नोट करेंगे, गुणे करेंगे, पाँच के पावर दो घात को नोट कर लेंगे, गुणे हो गया, गुणे हो गया, पाँच के पावर एक घात बटा पाँच के पावर एक घात। अब एक घात से अंश में और एक घात जो है पाँच के पावर एक घात से हर में गुणा हो गया, बराबर कर लेंगे, फिर तेईस लिखेंगे, पाँच के ऊपर एक घात का मतलब पाँच होता है, बटा अब यहाँ पे लिखेंगे दो के पावर तीन घात उतर गया और पाँच के पावर दो घात और एक घात जोड़ लेंगे तो कितना हो गया, पाँच के ऊपर तीन घात हो गया। अब बराबर कर लेंगे। अब तेईस का जो गुणा है, तेईस में गुणा किससे करेंगे, पाँच में गुणा कर लेंगे तो एक सौ पंद्रह आ जाएगा। कितना आएगा, एक सौ पंद्रह, पाँच पाँच तिहाई पंद्रह को पाँच हासिल एक, पाँच दूनी दस, एक ग्यारह, एक सौ पंद्रह हो गया। अब दोनों का घात आपस में क्या है, बराबर हैं। जब आपस में बराबर हैं तो क्या लिखते हैं, दो गुणे पाँच लिखते हैं और उसके ऊपर पावर क्या लिखेंगे, तीन। फिर अगला लाइन लिखेंगे, फिर एक सौ पंद्रह नोट करेंगे, बटा करेंगे पाँच दूनी दस, दस के पावर क्या हो जाएगा, तीन घात। फिर अगला लाइन लिखेंगे आपका एक सौ पंद्रह यहाँ नोट करेंगे, बटा करेंगे, दस के पावर तीन का मतलब कितना होता है, दस के पावर तीन का मतलब एक हज़ार, तीन जीरो आ जाएगा। अब तीन जीरो से जब इसमें भाग कर, मैंने एक हज़ार से जब भाग करेंगे तो यहाँ तीन स्थान, तो आप देखिए एक दो तीन, तीन स्थान है, एक दो तीन, तीन जीरो आपका है, तो इसमें लिखेंगे जीरो दशमलव एक एक पाँच, आंसर हो गया। इतना आसान है, बस थोड़ा सा ध्यान देने, इसमें सबसे ध्यान देने वाली बात यह है कि हमारा जो यह दो और पाँच को ध्यान देना है कि बराबर घात करना है। तीन घात है, यहाँ दो घात था, इसलिए यहाँ पे तीन घात बनाने के लिए ये गुणा करना पड़ेगा। चौथा प्रश्न है पैंतीस बटा पचास। अब इसको दशमलव प्रसार करेंगे तो यहाँ पैंतीस को पहले नोट कर लेंगे। अब यहाँ पे पचास को जब गुणनखंड करेंगे तो दो गुणे पाँच गुणे पाँच, यहाँ पाँच दूनी दस, दस, दस में पाँच का गुणा करेंगे तो पचास होगा। अब यहाँ देखेंगे दो कितने बार है, तो दो जो है एक बार है, और पाँच कितने बार है, दो बार है, तो इसमें लिखेंगे दो के पावर एक घात और पाँच के पावर दो घात। अब ये दो घात है तो यहाँ पर भी दो घात की आवश्यकता है। अब यहाँ दो घात बनाने के लिए क्या करेंगे, दो के पावर एक से अंश एवं हर में गुणा करने पर, अब दो के पावर एक से अंश में भी और हर में भी क्या करेंगे, गुणा करेंगे। अब यहाँ लिखेंगे आपका पैंतीस बटा दो के पावर एक गुणे पाँच के पावर दो को यहाँ नोट कर लेंगे, गुणे करेंगे, गुणे करेंगे। अब उसके दो के पावर वन और दो के पावर वन से क्या करेंगे, अंश में और हर में क्या कर देंगे, गुणा कर लेंगे। अब यहाँ पैंतीस को पुनः यहाँ नोट कर लेंगे और दो के पावर एक का मतलब दो होता है, और यहाँ नीचे लिखेंगे एक घात यहाँ का और एक घात यहाँ का, अब दो घात हो जाएगा। अब पाँच, पाँच के पावर दो घात को यहाँ नीचे नोट कर लेंगे। अब देखेंगे दोनों का घात आपस में क्या है, तो दोनों का घात आपस में बराबर है। जब आपस में बराबर हो तो एक कोष्टक में लिखेंगे और यहाँ पर दो गुणे पाँच लिख करके पावर दो लिख देंगे, दोनों का पावर एक कोष्टक के ऊपर आ गया। अब पाँच में दो का गुणा करेंगे तो पाँच दूनी दस होगा। अब यहाँ दस का पावर दो घात हो गया, दस का वर्ग करेंगे, दस का वर्ग का मतलब होता है सौ। अब सौ का मतलब यहाँ सौ हो गया तो एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए। अब ऊपर क्या बचेगा, सात बटा दस। अब सात बटा दस को दस से भाग कर देंगे तो जीरो दशमलव सात हो गया। तो यह दशमलव प्रसार समझ में आ गया होगा। चौथा क्वेश्चन। अब हम लोग जानेंगे पांचवा क्वेश्चन।
तो पांचवा क्वेश्चन है छः बटा पंद्रह। अब छः बटा पंद्रह को तीन से काटेंगे तो तीन दूना छः, तीन पचे पंद्रह, दो बटा पाँच। अब यहाँ लिखेंगे दो बटा पाँच। अब ये पाँच है, हमको नीचे यहाँ पे दो चाहिए, तो अब यहाँ पे दो नहीं है तो लिखेंगे दो से अंश एवं हर में क्या करेंगे, गुणा करने पर। अब यहाँ दो से जो है अंश और हर में क्या कर देंगे, गुणा करेंगे। अब ये दो बटा पाँच को यहाँ नोट कर लेंगे, दो से ऊपर नीचे गुणा कर लेंगे अंश में और हर में, दो दूना चार हो गया, पाँच दूनी दस हो गया। अब दस से जब भाग करेंगे चार में तो जीरो दशमलव चार। आज देखेंगे दस में आपका दस में एक जीरो है, इसलिए यहाँ पे एक स्थान दशमलव लगा देंगे, जीरो दशमलव चार हो जाएगा। तो पांचवा क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। अब छठवां प्रश्न और सातवां प्रश्न जो है अशांत है, तो उस प्रश्न को हल नहीं करना है, केवल शांत वाले प्रश्न को ही हल करना है। अब आठवां क्वेश्चन है एक तेरह बटा इकतीस सौ पच्चीस। अब यहाँ तेरह को नीचे नोट करेंगे, इकतीस सौ पच्चीस को लिखेंगे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, तो पाँच कितने बार है आपका, पाँच बार है, इसका गुणा करेंगे तो तीन हज़ार एक सौ पच्चीस होगा। अब यहाँ पे लिखेंगे पाँच के ऊपर पाँच घात। अब पाँच के ऊपर जब पाँच घात है तो दो के ऊपर पाँच घात से अंश और हर में क्या करेंगे, गुणा करेंगे। दो के पावर पाँच से अंश एवं हर में गुणा करने पर लिख देंगे। अब तेरह उतार देंगे, बटा करेंगे, पाँच के ऊपर पाँच घात को नोट करेंगे, गुणे करेंगे, दो के पावर पाँच और दो के पावर पाँच अंश में और हर में क्या कर लेंगे, गुणा कर लेंगे। अब यहाँ तेरह को नीचे नोट कर लेंगे, दो का गुणा जब पाँच बार करेंगे तो बत्तीस होगा, कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा। अब ये पाँच दोनों घात देखेंगे, यहाँ पे घात यहाँ पाँच पाँच है, इसलिए पाँच गुणे दो लिख करके पावर पाँच लिख देंगे। दोनों का पावर एक कोष्टक ऊपर आ गया, पाँच दूनी कितना हुआ, दस हो गया, दस के पावर कितना हो गया, पाँच हो गया आपका, दस के पावर पाँच घात। अब तेरह में बत्तीस का गुणा करेंगे तो चार सौ सोलह हो जाएगा, कितना होगा, चार सौ सोलह, दस के पावर पाँच घात, पाँच घात मतलब पाँच जीरो इसके आगे बढ़ा देंगे आपका, दस के आगे कितने पाँच, एक दो तीन चार पाँच जीरो हो जाएगा। अब इसे जब भाग करेंगे तो यहाँ पे पाँच स्थान पे दशमलव लगेगा, तो तीन स्थान तो यह हो गया, दो स्थान अभी और चाहिए तो इसमें दो जीरो और इसके आगे बढ़ा लेंगे, जीरो दशमलव डबल जीरो चार एक छः हो जाएगा। अब गिनेंगे कितने स्थान हैं, गिनेंगे तो पाँच स्थान दशमलव एक दो तीन चार पाँच, पाँच स्थान पे दशमलव है। तो प्रश्न नंबर आठ भी समझ में आ गया होगा। यदि आपको समझ में नहीं आया होगा तो आप लोग जरूर कमेंट कीजिएगा कि हमें समझ में नहीं आया है। अब प्रश्न नंबर जो आठ है, प्रश्न नंबर आपका आठ, आठ तो हल हो गया। अब प्रश्न नंबर नौ और दस जो है आपका अशांत है, तो वह दोनों प्रश्न को हल नहीं करना है, केवल शांत वाले को हल करना था। तो शांत वाला आपका पूरा हल हो चुका है। या आप इसके पहले वाले भाग वाले वीडियो को आप लोग जरूर देखिएगा, जिससे आपको शांत और अशांत क्या है जानकारी हो जाएगा। तो इस भाग में इतना ही रहेगा। अब अगला भाग में तीन प्रश्न से चालू होगा और आगे के सभी प्रश्नों को हल करके बताया जाएगा। तो अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।